nid study YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग FYUGP semester 1 session 2023 से 27 वालों के लिए, ठीक है, Geography major का, Geography major का question paper देखेंगे। यानी कि आपके एग्जाम में किस प्रकार से प्रश्न रहेगा उसको देखेंगे। तो जो भी स्टूडेंट Geography major वाले हैं इस प्रश्न को देख लीजिए। इस, आ, मतलब इसी से आपके एग्जाम में लगभग बहुत सारे प्रश्न सेम टू सेम मिलेगा। और इसी गेस पेपर में मैं ऐसे दो प्रश्न को बताऊंगा जो एकदम पक्का वही प्रश्न आएगा, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं Geography major वाले हैं, बाकी आप किसी भी University का स्टूडेंट है, सभी University वाले स्टूडेंट इसको एक बार देख लीजिए, ठीक है। तो जो यह पेपर था, ठीक है, सेशन 2021 से 24 वालों में पूछा गया था, लेकिन जो सेशन 2023 से 27 वाले हैं उसका syllabus भी सेम उसी प्रकार से है, ठीक है। तो इसको एक बार देख लीजिए, इसी से आपका एग्जाम में प्रश्न भिड़ेगा, ठीक है। तो देखते हैं हम लोग प्रश्न को। पहला प्रश्न क्या है, ठीक है, ये हमारा पहला प्रश्न है ए नंबर वाला। इसमें कौन वायुमंडलीय दाब को प्रभावित करता है? एक नंबर में है ऊंचाई, दूसरा में है तापमान, तीसरा में पृथ्वी की घूर्णन और चौथा में इसमें से सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा इसमें से सभी। तो देखो यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है, लेकिन आपके एग्जाम में ऑप्शन नहीं रहेगा, प्रश्न दिया हुआ रहेगा जिसका उत्तर आपको देना है, ठीक है। प्रश्न दिया हुआ रहेगा, कोई ऑप्शन वहाँ नहीं रहेगा, ठीक है। तो यहाँ प्रश्न क्या है, वायुमंडलीय दाब को प्रभावित करता है। तो कौन प्रभावित करता है? ऊंचाई, तापमान, पृथ्वी की घूर्णन, ठीक है, ये सभी प्रभावित करता है। अगला देखते हैं, बी नंबर का प्रश्न है, मध्यमंडल की अधिकतम ऊंचाई है, मध्यमंडल की अधिकतम ऊंचाई है, तो इसका आंसर हो जाएगा 80 किलोमीटर। क्या है? मध्यमंडल की अधिकतम ऊंचाई कितनी है? 80 किलोमीटर। नेक्स्ट देखते हैं सी नंबर का प्रश्न है, वायु दाब को मापा जाता है। तो इसको VVI में लिख लीजिए, यह प्रश्न आपको एकदम टच करने वाला है, ठीक है। VVI में इसको लिख लीजिए। क्या है? वायु दाब को मापा जाता है, तो वायु दाब को बैरोमीटर से मापा जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा बैरोमीटर। क्या हो जाएगा? बैरोमीटर, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग डी नंबर का प्रश्न। डी नंबर वाला प्रश्न हमारा है, स्पेन व फ्रांस में बहने वाली ठंडी स्थानीय पवन का नाम है। तो इसका आंसर हो जाएगा मिस्ट्रल। क्या हो जाएगा? मिस्ट्रल। मिस्ट्रल स्पेन व फ्रांस में बहने वाली ठंडी स्थानीय पवन है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग ई नंबर का प्रश्न हमारा है, समुद्र की औसत लवणता है, समुद्र की औसत लवणता है, तो इसका आंसर हो जाएगा 35%। समुद्र की औसत लवणता कितनी है? 35% है, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग एफ नंबर का प्रश्न हमारा है, समुद्री तरंगों को प्रभावित करने वाले कारकों को पहचानिए। समुद्री तरंगों को प्रभावित करने वाले कारकों को पहचानिए। तो पहला है तापमान, दूसरा है वर्षण और तीसरा है आर्द्रता। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ these, यानी कि उपयुक्त में से सभी, ठीक है। इसमें से सभी आ, समुद्री तरंगों को प्रभावित करता है, तापमान, वर्षण और आर्द्रता, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग तो देखो एक नंबर वाला प्रश्न छः प्रश्न था, ठीक है, लेकिन अब क्वेश्चन नंबर वन का भाग बी है, भाग बी है, इसमें से आपको केवल दो प्रश्नों का उत्तर देना है, भले यहाँ तीन लिखा हुआ है, ठीक है, लेकिन इसमें आपको केवल दो प्रश्नों का उत्तर देना होगा जो पाँच पाँच मार्क्स का होगा, ठीक है। तो प्रश्न को हम लोग देखते हैं। प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में किन्हीं तीन पर संक्षिप्त टिप्पणियाँ लिखिए, लेकिन आपको केवल दो पर लिखना है, ठीक है। पहला क्या है, मानसूनी पवनें, मानसूनी पवनों के बारे में लिखना है, ठीक है। दूसरा है लू, देखो अभी गर्मी का मौसम चल रहा है तो लू भी चल रहा है, तो लू के बारे में आपको लिखना है, ठीक है। आ सकता है प्रश्न, इन सभी के बारे में तैयारी कर लीजिए थोड़ा थोड़ा, ठीक है। तीसरा क्या है, पर्वतीय वर्षा। चौथा है प्लेन प्लैंकटन, ठीक है, प्लेक प्लेन कटन, प्लैंकटन, इसको देखना है, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग। ई नंबर में है तटीय प्रवाल, ई नंबर में प्रश्न क्या है, तटीय प्रवाल के बारे में देखना है। और एफ नंबर में है जेट स्ट्रीम, तो तटीय प्रवाल के बारे में नहीं आ सकता है, लेकिन इतना फिक्स है कि जेट जो स्ट्रीम है, ठीक है, एफ नंबर वाला प्रश्न, यह प्रश्न आपके एग्जाम में आएगा, तो इसको एकदम तैयारी कर लीजिए, ठीक है। इसमें दो प्रश्न आपको देखना है, जेट स्ट्रीम देख लेना है, ठीक है, एक ईला देख लेना है, एक लू देख लेना है, एक मानसूनी पवनी देख लेना है। इसी में से आपका मतलब शॉर्ट टाइप का जो क्वेश्चन रहेगा एक भिड़ेगा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग दो नंबर वाला प्रश्न हम लोग देखते हैं, जो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, इसमें पंद्रह पंद्रह मार्क्स वाला रहेगा, तो इसको हम लोग देख लेते हैं जल्दी से। दो नंबर का प्रश्न क्या है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। दो नंबर का प्रश्न है जो बहुत भी भी आई है। दो नंबर वाला प्रश्न, दो नंबर वाला प्रश्न क्या है, सूर्यताप को परिभा परिभाषित करें, सूर्यताप के वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों का विवरण दीजिए। तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके आने के एग्जाम में हंड्रेड प्रतिशत चांसेस है कि यही प्रश्न एग्जाम में आपका आएगा, ठीक है, एकदम पक्का फिक्स है, लिखा हुआ यही छपने वाला है, ठीक है। तो इसका आंसर इस चैनल में पहले से मौजूद है, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर उसको देख लीजिए। नेक्स्ट देखते हैं सी नंबर का प्रश्न क्या हमारा है, वायु राशि का वर्गीकरण करें, उनका वितरण दीजिए। वायु राशि का वर्गीकरण कीजिए, उनका वितरण दीजिए, तो यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको देख लीजिए, ठीक है। चौथा प्रश्न हमारा है, कोपेन द्वारा प्रतिपादित विश्व जलवायु की वर्गीकरण योजना प्रस्तुत करें, तो इसको भी वीवीआई में लिख लीजिए। हंड्रेड प्रतिशत यह प्रश्न आपके एग्जाम में आएगा तो आएगा, ठीक है, लिख के दे दूंगा कि यही दो प्रश्न आएगा। पहला कौन प्रश्न आएगा, तो पहला प्रश्न आएगा आपका सूर्यताप को परिभाषित करें, इसके वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों को लिखिए। और दूसरा प्रश्न, कोपेन द्वारा प्रतिपादित विश्व जलवायु की वर्गीकरण की योजना को प्रस्तुत करें। तो इन सभी का आंसर प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, जाकर उसको देख लीजिए, ठीक है। बाकी मैं एक बार फिर से अपलोड कर देता, लेकिन अभी हम लोग का एग्जाम चल रहा है, इस कारण से हम लोग ज़्यादा ध्यान नहीं दे पा रहे हैं, ठीक है, ठीक। तो इनको आप अपने से जल्दी से जल्दी तैयार कर लीजिए। पांचवा प्रश्न हमारा क्या है, पांचवा प्रश्न हमारा है सामुद्रिक निक्षेप को, सामुद्रिक निक्षेप को वर्गीकरण कर विवेचन करें। सामुद्रिक निक्षेप क्या होता है उसका वर्गीकरण करना है, इसका विवेचना करना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं छः नंबर का प्रश्न क्या है, निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणियाँ लिखें। तो देखो यहाँ पर संक्षिप्त टिप्पणियाँ लिखा हुआ इस तरह से भी प्रश्न आ सकता है, लेकिन आपका मतलब जो रहेगा ना यह क्वेश्चन नंबर दो में ही रहेगा, ठीक है, यानी कि क्वेश्चन नंबर जो एक का भाग बी रहेगा, ठीक है, उसी में आपका शॉर्ट टाइप क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसमें क्या है, महाद्वीपीय मग्न तट यहाँ लिखा हुआ है पहला में, दूसरा है गहरे महासागरीय मैदान, सॉरी गहरे सागरीय मैदान, इसके बारे में आपको शॉर्ट टिप्पणी लिखना है, ठीक है। तो देखो इसमें तीन या चार प्रश्न है जिस जो पंद्रह मार्क्स का है, मिला के पंद्रह मार्क्स का है, ठीक है। आखिरी और अंतिम प्रश्न बहुत भी भी आई है, ठीक है, हंड्रेड प्रतिशत चांस है कि इस प्रश्न जो है ना यह प्रश्न एग्जाम में आएगा। सातवां प्रश्न क्या है, समुद्र में तापमान की क्षैतिज वितरण की प्रवृत्ति का विश्लेषण कीजिए। तो इस प्रश्न का भी आंसर चैनल में मिल जाएगा, उसको जाकर देख लीजिए, ठीक है। तो जो आपको ये question paper दिखा, इससे एकदम पक्का बहुत सारे प्रश्न भिड़ने वाला है। तो मैंने जो दो प्रश्न बताए एकदम आपको तैयारी कर लेना है, ठीक है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में। मैं फिर से आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा ऊंचा कर देते हैं, ठीक है। तो देख लो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में आपको दो प्रश्न पक्का फिक्स पढ़ना, कौन पढ़ना है, सूर्यताप को परिभाषित करें, सूर्यताप के वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों का विवरण दीजिए, इसको पढ़ लेना है। हंड्रेड प्रतिशत चांसेस है कि यही प्रश्न आएगा। और दूसरा प्रश्न क्या है, कोपेन द्वारा प्रतिपादित विश्व जलवायु की वर्गीकरण की योजना प्रस्तुत करें। दोनों प्रश्नों को आपको एकदम पढ़ना है तो पढ़ना है, हंड्रेड प्रतिशत चांस है कि यही भिड़ेगा। और तीसरा पर, तीसरा प्रश्न भी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें चार प्रश्न दिया हुआ एकदम पढ़ लेना है आपको। कौन, सूर्यताप को पर, परिभाषित करें, वायु राशियों का वर्गीकरण करें, कोपेन के द्वारा प्रतिपादित विश्व जलवायु के बारे में बताएं, और सातवां है तापमान के क्षैतिज वितरण की प्रवृत्ति में विश्लेषण कीजिए, ठीक है, या समुद्री समुद्र में तापमान के क्षैतिज वितरण की प्रवृत्ति और उसका विश्लेषण देना है। तो आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा, ठीक है। तो कमेंट करके बताना है कि वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।